हेलो एवरीवन, प्रेगनेंसी टाइम में जो भी आप खा रहे होते हो उसका सीधा असर आप पर, आपके होने वाले बेबी पर पड़ता है। तो आपको ब्रेकफास्ट में ऐसी कौन सी चीज़ें खानी चाहिए जिसमें विटामिन भी हो, मिनरल्स भी हों, सभी तरह के न्यूट्रिएंट्स हों और इससे बेबी का ग्रोथ अच्छे से हो, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। आप अपने ब्रेकफास्ट में क्या खाते हैं ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले तो आपको बता दूं कि आप रात भर अच्छी नींद लेते हैं, आठ घंटे की नींद लेते हैं, तो सुबह जब आप उठते हैं तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आधे घंटे के अंदर आपको कुछ ना कुछ खा लेना चाहिए, ज़्यादा गैप नहीं देना है। बेबी भी रात भर से भूखा है तो उसके हेल्थ का भी ज़रूर ध्यान रखें और आधे घंटे के अंदर कुछ ना कुछ ज़रूर खा लें। सबसे पहली चीज़ हो सकती है सोक्ड ड्राई फ्रूट्स, यानी कि रात को आपको क्या करना है, चार से पाँच बादाम, दो अखरोट और तीन से चार किशमिश या भिगो के रख दीजिए और सुबह उठकर इसको खाली पेट आपको खाना है। अपने बेड के पास ही रखें ताकि आपको ज़्यादा परेशानी भी ना हो। जैसे ही उठें और वैसे ही आप इसको खा सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स में बहुत अच्छे अमाउंट में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, प्रोटीन अच्छा होता है और ये सभी चीज़ें बेबी के ब्रेन के लिए, बेबी के ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छी रहती हैं। इसके अलावा आप खा सकते हैं सुबह उठकर फ्रूट्स। तो फ्रूट्स में आप केला खा सकते हो, एप्पल खा सकते हो। ये सारी चीज़ें भी आपके बेबी के लिए बहुत अच्छी रहती हैं, बहुत हैंडी भी रहती हैं। अपने पास रखिए और सुबह उठकर उसको खा लें और उसके बाद ही कोई काम करें। और सुबह उठकर आपको ये ध्यान रखना है कि खाली पेट कभी भी खट्टे फल, संतरा, मौसमी, ये सारी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, वरना आपको एसिडिटी हो सकती है। नेक्स्ट है दूध और ओट्स। तो आप एक कटोरी ओट्स और दूध जो है सुबह ब्रेकफास्ट में इंक्लूड कर सकते हैं। जो ओट्स होते हैं वो खाते हैं अगर आप, तो उससे आपका डाइजेशन भी अच्छा रहता है, ये बेबी के लिए भी काफ़ी अच्छे हैं। और दूध में कैल्शियम अच्छा होता है जो कि बेबी की बोन्स को स्ट्रॉन्ग बनाएगा, तो ये भी नाश्ते का एक अच्छा ऑप्शन है। नेक्स्ट होता है एग्स यानी कि अंडे। तो सुबह उठकर आप दो एग थर्ड मंथ से जो है स्टार्ट कर सकते हैं खाना। जो एग है उसको आप बॉयल्ड एग की फॉर्म में खा सकते हो, आप ऑमलेट की फॉर्म में खा सकते हो, या फिर भुर्जी खा रहे हो तो एग की भुर्जी बनाकर आप पराठे के साथ खा सकते हो। एग जो होता है उसमें अच्छे अमाउंट में अमीनो एसिड होता है जो कि बेबी के ब्रेन के लिए, बेबी के ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप एग नहीं खाते हैं तो आप पनीर ले सकते हैं। सुबह उठकर पनीर का पराठा खा सकते हो या फिर पनीर भुर्जी बनाकर उसको भी आप रोटी या पराठे के साथ खा सकते हो। नेक्स्ट आप अपने ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं दलिया। तो दलिया जो है फाइबर और आयरन का अच्छा सोर्स होता है। दलिया में आप सभी तरह की वेजिटेबल्स भी ऐड कर सकते हैं, यानी कि आप नमकीन दलिया खा सकते हो या फिर आपको मीठा दलिया पसंद है तो वो भी खा सकते हो। पर अगर मेरे से पूछा जाए तो मैं आपको नमकीन दलिया की एडवाइस दूंगी क्योंकि ज़्यादा मीठा प्रेगनेंसी टाइम में आपको नहीं खाना है। तो दलिया आपको एक्टिव भी रखेगा, आपको बहुत ज़्यादा परेशानी भी नहीं होगी सुबह, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना ब्रेकफास्ट करते हैं हमें बहुत हैवी हैवी फील होता है, तो वो परेशानी दलिया के साथ नहीं होगी और ये अच्छे से डाइजेस्ट भी हो जाएगा, आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। नेक्स्ट आप खा सकते हैं हरी पत्तेदार सब्जियाँ। तो इसमें आप मेथी का पराठा खा सकते हो कर्ड के साथ, ठीक है, या फिर आप जो है स्प्राउट्स खा सकते हो, पर स्प्राउट्स कच्चे ना लेकर उनको थोड़ा सा बॉईल करके और फिर उसको चाट की तरह बनाकर ये आप खा सकते हो।
आप जो पराठा खा रहे हैं उन्हें कर्ड के साथ खा सकते हैं। अगर आप चाय के साथ भी खाना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि सुबह उठकर ना आप नाश्ता दही के साथ ही करें या फिर दूध के साथ करें। अगर चाय पीने का मन होता है तो आधे घंटे का ब्रेक देकर उसके बाद आप चाय पी सकते हैं, क्योंकि चाय जब आप पीते हैं ब्रेकफास्ट के साथ, जो ब्रेकफास्ट के न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपको अच्छे से नहीं मिल पाएंगे। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें। नेक्स्ट जो एक और अच्छा ब्रेकफास्ट होता है वो होता है चीला। तो चीले में आप मूंग दाल, जो पीली वाली मूंग दाल होती है उसका चीला खा सकते हो, हरी मूंग दाल का चीला खा सकते हो। बेसन चीला प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स होता है। ये जो है आपको फुल भी रखेगा, बेबी के ग्रोथ के लिए देखिए प्रोटीन बहुत ज़रूरी भी होता है। तो बेसन चीला तो एक ऐसी चीज़ है जो कि आप डेली दिन में एक बार तो ज़रूर खा सकते हो। चीले के साथ आप कर्ड ले सकते हो, हरी चटनी ले सकते हो, ये बहुत अच्छा रहता है। और इसके अलावा आप सुबह उठकर जो है, जो काले चने होते हैं वो भी बॉईल करके उनके चाट बनाकर या उनको फ्राई करके भी खा सकते हो। इसके अलावा अपने प्रेगनेंसी टाइम में ब्रेकफास्ट में वेज सैंडविच, जो वेजिटेबल सैंडविच होते हैं, खीरा प्याज टमाटर डाल के वो सैंडविच बनाकर खा सकते हो, या फिर आप जो पनीर सैंडविच होता है ये भी बनाकर खा सकते हो। तो ये जो सारे ही ऑप्शंस हैं ये सारे हेल्दी ऑप्शंस हैं और इनको अपने ब्रेकफास्ट में आप ज़रूर इंक्लूड करें ताकि बेबी का अच्छे से ब्रेन डेवलपमेंट हो, ग्रोथ हो और आपकी भी बॉडी में अच्छी एनर्जी बनी रहे। फ्रेंड्स, सुबह उठकर आप नारियल पानी भी पी सकते हैं और ब्रेकफास्ट के साथ आप कर्ड, दूध ये सब ले सकते हैं और एक फ्रूट ज़रूर रखें अपने ब्रेकफास्ट में। तो ये जो होता है एक प्रॉपर एक आपका ब्रेकफास्ट हो जाएगा और आपको हेल्दी भी रखेगा। अगर आपका अभी भी कोई सवाल है ब्रेकफास्ट से रिलेटेड या फिर प्रेगनेंसी में कौन सी डाइट या फिर क्या चीज़ें रखनी चाहिए, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हो। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.